हमें नेता का भाषण नहीं चाहिए, क्योंकि हमने पिछले दस साल से देखा कि नरेंद्र MODI जी ने कहा था कि दो करोड़ लोगों को रोजगार प्रतिवर्ष देंगे, अब वो तो दिए नहीं, कभी नहीं मिला ना। और दूसरा नेता भी वही सर भाषण को ही दे देता है, तेजस्वी जी ने बोल दिया कि दस लाख देंगे। तो ये जो भाषण और आश्वासनों का है, हम अब भाषण और आश्वासन नहीं चाहते। हमारा तो सवाल इस सरकार से है जो बार बार कहती है कि मैं विश्व गुरु हूँ, हम विश्व गुरु हैं, तो गुरु को तो सभी शिष्यों को पारंगत करना होगा ना। पर अभी गुरु जो है कुछ ही शिष्यों को सारा फायदा दे रहा। एक तरफ जो है थोड़े से लोग, मुट्ठी भर लोग जो है पूरे देश के मालिक बने बैठे हैं। जनसंख्या बढ़ रही है तो आपने ये थोड़े कहा कि हम वोट नहीं लेंगे इस जनसंख्या से। हर नागरिक की इज्जत की जिंदगी और ईमान की रोटी के लिए एक कानून लाना पड़ेगा, वो है रोजगार को मौलिक अधिकार बनाना। और वो बनाने के लिए आपको कुछ नहीं करना है, सिर्फ और सिर्फ थोड़ी सी स्याही खर्च करनी है कलम की।
नमस्कार, मैं NOORJHAN और आप देख रहे हैं JANHIT AWAZ। जिस तरीके से 2024 के जो चुनाव है वो नज़दीक हैं, लोकसभा चुनाव नज़दीक हैं, और जो 10 साल में MODI ने जो रोज़गार की बात करी है कि हर साल 2 करोड़ रोज़गार देंगे, तो इस पे उन्होंने कितना काम किया है, कितना नहीं किया है, इन्हीं से बातचीत करेंगे। अब हमारे साथ PARVEEN KASHI जी मौजूद है इस चीज़ पे चर्चा करने के लिए कि युवा को कितना रोज़गार मिला है, युवा के लिए भी आवाज़ उठा रहे हैं ये, क्या कहेंगे इस पे आप?
देखिए, देश में लगातार बेरोजगारी बढ़ी है और नेताओं की तरफ से सिवाय भाषण आश्वासन के हमें कुछ भी नहीं मिला, ठीक है। और सभी बच्चे और उनके माँ-बाप जो है, खास तौर से उन्होंने इतना मेहनत करके फीस में इतना पैसा लगाया है ना, कॉलेज भेजा, कोचिंग में भेजा है ना। अब सरकारी कॉलेज तो है नहीं, बीटेक, बीए, बीएससी के करने, तो प्राइवेट कॉलेजेस तक भेजा उन्होंने अपने बच्चों को। उन्होंने ये सोचा कि जो वो खुद नहीं पढ़ पाए वो अगर उनके बच्चे पढ़ लेंगे ना तो शायद उनके लिए उनके सपनों की दुनिया पूरी हो जाएगी। पर इस देश में जितना <laughs> जो है, इस देश ने उनके साथ जो इतनी बड़ी धोखाधड़ी की कि उनके बच्चे डिग्री सर्टिफिकेट सब लेकर के आज सड़क पर हैं, ठीक है, बेरोजगार हैं। और बेरोजगारी की स्थिति से क्या है कि वो नशे की तरफ जा रहे हैं, क्योंकि अवसाद में है, डिप्रेशन में है। एक नौजवान डिप्रेशन में कहाँ जाएगा? उससे घर में भी लोग लानत देते हैं, बाहर भी लानत मिलता है। ऐसी स्थिति में वो नशे की तरफ चला जाता है, नशे से फिर अपराध में जाता है। बहुत सारे नौजवान, एनसीआरबी का जो आंकड़ा है वो ये कह रहा है कि करीब डेढ़ लाख से ज़्यादा लोग तो आत्महत्या एक साल में कर रहे हैं, पिछले साल का ये आंकड़ा, ठीक है, एनसीआरबी में रजिस्टर्ड है, और उसमें बीस से पच्चीस हजार तो पढ़े लिखे नौजवान हैं, है ना। तो ये जो नौजवान हैं वो पढ़ लिख के आत्महत्या क्यों कर रहे हैं? क्योंकि काम है ही नहीं ना, काम नहीं है। ऐसी स्थिति में क्या है, हमारे संविधान में एक बात कहा गया संविधान का अनुच्छेद 21 जो है, बाबा साहब ने जब ये संविधान लिखा तो उन्होंने साफ कर दिया कि भाई इस देश का एक एक आदमी जिंदगी जिएगा, वो इज्जत की जिंदगी जिएगा। जब आपके पास पैसा नहीं है, ऐसी स्थिति में इस देश में, इस समाज में आपको इज्जत नहीं मिलती है। और पैसा जो है काम करके मिलता है। और जब वो डिग्री लेके जा रहा है किसी कंपनी, किसी सरकारी नौकरी तो है नहीं, सरकारी नौकरियाँ जो है पूरे देश में अभी भी तीस लाख पद खाली हैं, उसको भरा नहीं जा रहा है। केंद्र की सरकार के पास दस लाख हैं और बाकी बीस लाख से ज़्यादा राज्य सरकारों के पास है, वो भर नहीं रहे उन पदों को। और ऐसी स्थिति में क्या है कि बच्चे वहाँ से छोड़ के अब कहीं तो काम करना है, किसी प्राइवेट में जाते हैं, प्राइवेट सेक्टर में मजदूरी नहीं देते, कई बार तो फ्री में काम कराते प्राइवेट कंपनियाँ।
हाँ, मतलब वही जिस तरीके से डिग्री या उसकी बात कर रहे हैं, फ्री में काम कराते हैं, वो कहते हैं ना कि अनुभव नहीं है आपके पास, उतने काबिल नहीं हो आप, तो उतना वेतन क्यों दें आप लोगों को?
हाँ। हाँ, पर उतना नहीं देना है, न्यूनतम वेतन जो है उसका कानून है, उतना इतना तो अब मत दीजिए, न्यूनतम वेतन तो देना पड़ेगा ना। तो जो स्किल्ड लेबर है दिल्ली में, उसको बीस हजार कुछ सौ रुपया तो उसको शुरू में मिलना चाहिए। किसी भी स्किल्ड लेबर को आप चले जाइए किसी दफ्तर में तो वहाँ दस हजार दे रहे हैं, तो ये क्यों? ये तो गैर कानूनी है। जो उतना इतना वो हम नहीं कह रहे, आप उतना कब देंगे वो आगे की बात है, पर किसी भी मजदूर को जो स्किल्ड लेबर है उसकी ट्रेनिंग पीरियड के बाद आपको तो पूरा देना पड़ेगा, ठीक है। जब वो आपका कर्मचारी बन गया तो आपको देना पड़ेगा, उसका ईएसआई, उसका पीएफ कटना चाहिए, लेकिन ये है नहीं। बहुत सारे बच्चे तो गिग वर्कर बन चुके, जो डिलीवरी बॉयज हैं, डिलीवरी गर्ल्स हैं, बहुत सारे तरीके के काम कर रहे हैं। वो क्या है, बारह हजार रुपये में दिन भर लगे रहते हैं, उनका ईएसआई पीएफ उन्हें कर्मचारी की मान्यता नहीं देते ये स्विगी जोमेटो वाले, है ना, उन्हें कर्मचारी की मान्यता नहीं है, और उनका ना पीएफ कटता है ना ईएसआई कटता है। और उनको क्या बोल रहे हैं, आप पार्टनर हैं, ये एक नया नया शुरू कर दिया खेल, है ना। तो देश में अब गार्ड देख लो, चौक चौराहे पे आपको गार्ड मिल जाएँगे, कॉलोनियों में गार्ड मिलेंगे, एटीएम पे गार्ड मिलेंगे, उन्हें बारह बारह घंटे खड़ा करते हैं। डोमेस्टिक वर्कर्स जो घरेलू कर्मचारी हैं, उन्हें जो है पाँच हजार चार हजार रुपए में इतना पूरे दिन काम करते हुए हो जाता है, उन्हें नहीं मिलता है कुछ भी। तो इस देश में लोग, लोग जो है ना भीख नहीं मांगना चाहते, लोग काम करते हैं, कोई सीवेज सफाई से लेके जहाज उड़ाने तक का, है ना, वो काम करके ही पैसा करना चाहता है कमाना, पर वो काम है कहाँ? देखिए, इक्यानवे के बाद से निजीकरण हुआ और उसमें जो टेक्नोलॉजी आई, टेक्नोलॉजी ने सबसे पहले तो ब्लू कॉलर जॉब को खत्म कर दिया, जो मजदूर, जो श्रम का, परिश्रम का जो काम था वो ले लिया। अभी जो तीन चार साल से हम लोग लगातार सुन रहे कि एआई आ गया, एआई आ गया, एआई आ गया। अब जो माँ बाप ने अपने बच्चों को बड़ी फीस दे के पढ़ाया, अब तो एआई जो है वो सारा काम खत्म कर दिया।
आप देखिए वहाँ पे टीवी चैनल पे एंकर भी भोजपुरी भाभी हैं, कोई सना सना है। अब एंकर का काम खत्म हो गया, जो विश्लेषण है, जो एनालिसिस है, वो सारा काम ले लिया। तो ये सारा काम अब एआई करेगा, तो जनता क्या करेगी?
नहीं, वही सरकार बोल रही है ना कि जिस तरीके से जनसंख्या बढ़ रही है, लेकिन उतनी नौकरियाँ हम कहाँ से लाएँगे?
देखिए, जनसंख्या बढ़ रही है तो आपने ये थोड़े कहा कि हम वोट नहीं लेंगे इस जनसंख्या से। उस जनसंख्या में जो बोल रहा है वो भी शामिल है कि जनसंख्या बढ़ गई, वो भी तो है उसके जनसंख्या का हिस्सा ना। तो ये देश लोकतांत्रिक देश है ना, और वो हर एक नागरिक के प्रति जिम्मेदार है। जनसंख्या के लिए आपको जागरूक करना था, आपको कड़ा कानून बनाना था, इसको कौन मना कर दिया? इस देश की सरकार को समय रहते, ये इंदिरा गांधी की सरकार से लेकर के अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार में जो है न्यू पॉपुलेशन पॉलिसी बनी थी, उसको आपने क्यों नहीं लागू किया, ठीक से क्यों नहीं लागू किया? ये लागू करने की जिम्मेदारी भी सरकार की है, है ना। कानून बनाना किसी भी विषय पे सरकार का काम है। अगर लगता है कि ये हमारे जनसंख्या बोझ बन जाएगा तो आपको कानून लाना था। बात समझ गए? अब जब जनसंख्या है तो उसको आप हत्या थोड़े करेंगे, आप उसको उसकी इज्जत की जिंदगी थोड़े छीन लेंगे।
तो मतलब समाधान क्या होगा, किस तरीके का कानून लाना चाहिए फिर?
समाधान एक है, आप जो संसद है उस संसद की एक, एकमात्र जिम्मेदारी है कानून बनाना। कानून आपको देखिए हर नागरिक की इज्जत की जिंदगी और ईमान की रोटी के लिए एक कानून लाना पड़ेगा, वो है रोजगार को मौलिक अधिकार बनाना। और वो बनाने के लिए आपको कुछ नहीं करना है, सिर्फ और सिर्फ थोड़ी सी स्याही खर्च करनी है कलम की, कुछ नहीं करना ना। सांसदों की स्याही खर्च करनी है। अभी किसानों के लिए कानून अध्यादेश लेके आए थे, लेके आए थे ना, क्यों लेके आए? मांगा नहीं था।
लेकिन मौलिक नहीं, मौलिक अधिकार बनाना काफी बड़ी बात आपने कह दी है कि मौलिक अधिकार बनाना चाहिए रोजगार।
और हम मांग रहे, बड़ी बात क्या है, कानून तो जो जनता चाहती है उसके लिए बनता है। जनता को अगर ये चाहिए कि रोजगार को मौलिक अधिकार बनाया जाए, हमें नेता का भाषण नहीं चाहिए, क्योंकि हमने पिछले दस साल से देखा कि नरेंद्र MODI जी ने कहा था कि दो करोड़ लोगों को रोजगार प्रतिवर्ष देंगे, अब वो तो दिए नहीं, कभी नहीं मिला ना। और दूसरा नेता भी वही सर भाषण कोई दे देता है, तेजस्वी जी ने बोल दिया कि दस लाख देंगे। तो ये जो भाषण और आश्वासनों का है, हम अब भाषण और आश्वासन नहीं चाहते, हम चाहते हैं कि आप जो है एक कानून बनाइए ताकि हम लोग जो है न्यायपालिका जा सके। हमें नेता के भाषण और आश्वासन से कुछ नहीं मिलता, हमें न्याय चाहिए। तो न्याय के लिए जो रोजगार के लिए जो कानून है वो अभी तक नहीं बनाया गया, और वो कानून बनाने का काम सांसदों का है, और सांसद हमारे वोटों से बनता है। तो हमारे जितने भी लोकसभा क्षेत्र हैं उसमें आधे से ज़्यादा आबादी बेरोजगारों की है, और उनके माँ बाप चाहते हैं कि उनका बच्चा रोजगार करे, काम करे, इज्जत की ज़िंदगी जिए, ईमान की रोटी खाए। अगर इज्जत की ज़िंदगी और ईमान की रोटी वो अपने बच्चों के लिए चाहते हैं तो उनके माँ बाप और पूरा परिवार रोजगार को मौलिक अधिकार बनाने के लिए वोट करे, न कि विकास के लिए। विकास की बात संविधान में कहीं नहीं कही गई है। संविधान के पहले पहले पन्ने में आर्थिक न्याय की बात कही गई। आर्थिक न्याय कैसे मिलेगा? पाँच किलो अनाज पे हमें छोड़ दिया। एक तरफ जो है करोड़ों थोड़े से लोग, मुट्ठी भर लोग जो है पूरे देश के मालिक बने बैठे हैं, बने हैं ना। इस देश की हवा, मिट्टी और पानी तीनों जहरीला हो गया।
लेकिन देश को विकसित राष्ट्र बनाना भी तो जरूरी है ना, कहीं ना कहीं देखा जाए तो।
हाँ तो विकसित तो, तो विकसित बनेगा तो हम भी तो विकसित होना चाहिए ना। राष्ट्र में कौन है? देश की जो परिभाषा है वो संविधान के पहले पन्ने पे लिखा है कि we the people of India that is Bharat. हम भारत के लोग ही भारत हैं। तो भारत को विकसित बनाएंगे तो भारत के लोगों को विकसित होना है ना, है कि नहीं? जब देश की अर्थव्यवस्था पांचवी अर्थव्यवस्था बन रही तो देश के लोग भी तो पांचवें स्तर के होने चाहिए पूरी दुनिया में। पर 80 करोड़ लोग उसी देश के कहाँ पे हैं? प्रधानमंत्री MODI जी कहते हैं कि हम 80 करोड़ लोगों को 5 किलो अनाज दे रहे हैं। इसका मतलब आप जो है पांचवी अर्थव्यवस्था का फायदा कुछ लोगों को ही दे रहे हैं, पूरे देश को नहीं मिल रहा है। तो ये अन्याय है या न्याय है? आप बताइए क्या है ये? शोषण है, शोषण है ना।
हम्म,
सबको मिलना चाहिए पांचवी अर्थव्यवस्था का फायदा या कुछ लोगों को मिलना चाहिए? देश कुछ लोगों का या सबका है? आप बताइए।
सबका है।
सबका है तो सबको मिलना चाहिए ना फायदा। तो देश का फायदा थोड़े से लोगों को दे रहे हैं। आप जो है ये देखिए, दिल्ली हर साल जो है गैस चैम्बर बन जाता है। सांस तो हम लोग खराब लेते हैं ना, सब लोग लेता है। वो तो लंदन निकल जाएगा, कोई AMERICA निकल जाएगा, उन पर बहुत सारी प्रॉपर्टी है, हमें तो यहीं रहना है। तो ये जो देश से कमाने वाले लोग हैं वो 1% लोग हैं। देश की अर्थव्यवस्था से थोड़े से लोगों ने कमाया और हवा पूरी जहरीली की, पूरा पानी जहरीला किया, पूरा मिट्टी जहरीला किया। हर पांचवा आदमी कैंसर पेशेंट है, तीसरा आदमी डायबिटिक है, हर दूसरा आदमी डिप्रेशन में है, क्योंकि काम ही नहीं है उस पर। काम है तो मजदूरी नहीं मिलती, फ्री में काम करा लेते हैं लोग। तो ये जो स्थिति है ना वो बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण है, बहुत ही कष्टमय है, बहुत ही निराशाजनक है। अगर आप चाहते हैं कि देश का हर एक नौजवान मुस्कुराए तो आपको रोजगार को मौलिक अधिकार बनाना होगा, क्योंकि उससे उसकी इज्जत की जिंदगी और ईमान की रोटी मिलेगी और हर जवान कह पाएगा कि मैं इस भारत माता का बेटा हूं जिस भारत माता ने मुझे भी कुछ दिया। अभी तो यह है कि ये वो भारत माता पे दोषारोपण नहीं होना चाहिए कि भारत माँ ने उसे नहीं दिया, सिर्फ मुकेश अंबानी और अनिल अंबानी और टाटा को दिया। अभी तो भारत माता ने, भारत माता तो सबकी माँ है ना, है कि नहीं है? तो इसीलिए हम लोग, हमने नारा दिया, हमने कहा कि जय श्री राम, जय श्री राम, बूढ़ों को पेंशन, जवानों को काम। ठीक है, हमारा साफ कहना है कि अभी जो नारा है वो आधा अधूरा है। केवल जय श्री राम जय श्री राम नहीं, जय श्री राम जय श्री राम, बूढ़ों को पेंशन, जवानों को काम, ठीक। और दूसरा नारा है कि सबको देना होगा काम, रघुपति राघव राजा राम।
सबको देना होगा काम, रघुपति राघव राजा राम, मजदूरी का पूरा दाम, पतित पावन सीताराम। तो ये जो नारा है, ये असली नारा है, देश का नारा है, लोगों का नारा है। आपको सिर्फ राम मंदिर नहीं चाहिए, हमें राम राज भी तो चाहिए। वो राज जो है वो यही होगा कि जब जय श्री राम जय श्री राम के साथ बूढ़ों को, करीब 17 से 18 करोड़ देश में बुजुर्ग हैं, उनको जो है नया पेंशन पिछले छह साल से नहीं बन रहा। इस देश को बनाने वाला वो मजदूर बुजुर्ग है, वो किसान बुजुर्ग है। आज उसकी हालत यह है कि समय पे चाय भी नहीं मिलती उसको, घर वाले भी बोझ समझने लगे, जिसने देश बनाया उसको बोझ मानना माना जाने लगा। इससे शर्मनाक और क्या हो सकता है हिंदुस्तान के लिए, इस भारत माता के लिए क्या शर्मनाक होगा कि जो बुजुर्ग हैं हमारे दरवाजे पे खड़े हैं। तो ये जो है ना, इससे अगर हमें मुक्ति चाहिए, हमारे देश को महान बनाना है, हमारे भारत माता को अगर महान बनाना है, अगर आपको सनातन जो है देश को स्थापित करना है, तो आपको रोजगार को मौलिक अधिकार बनाना होगा। नहीं तो आप सनातन के साथ खिलवाड़ करते हैं, भगवान राम के साथ खिलवाड़ है, ये भारत माता के साथ एक जो है धोखा है।
तो सनातन कैसे आप बात करें, इसमें और भी धर्म के तो लोग रहते हैं, अगर सनातन ही बना देंगे तो बाकी धर्म के कहाँ जाएंगे फिर?
नहीं, हम ये कह रहे हैं कि रोजगार मौलिक अधिकार बनेगा तो वो सबका बनेगा। मौलिक अधिकार का मतलब जो नागरिक है ना, वो सबका बनेगा। हमारा तो सवाल इस सरकार से है जो बार-बार कहती है कि मैं विश्व गुरु हूँ, हम विश्व गुरु हैं, तो गुरु को तो सभी शिष्यों को पारंगत करना होगा ना। पर अभी गुरु जो है कुछ ही शिष्यों को सारा फायदा दे रहा, सारी योजनाएं, सारे गुण, सारे जो विद्या है, ये विश्व गुरु थोड़े से लोगों में बांट रहा। तो हम चाहते हैं कि पूरे देश को इसका फायदा मिले। हम ये कह रहे हैं कि ये देश जो है, भारत जो है, वो एक लोकतांत्रिक देश है, ठीक है ना। इस लोकतंत्र में अगर आप देखेंगे संविधान से चलता है, तो संविधान के हिसाब से हम मौलिक अधिकार की बात कर रहे हैं, हम आर्थिक न्याय की बात कर रहे हैं, हम इकोनॉमिक जस्टिस की बात कर रहे हैं। वो इकोनॉमिक जस्टिस हर नागरिक, हर बेटा बेटी को, हर लड़का लड़की को, हर पुरुष हर महिला को मिलना चाहिए कि नहीं मिलना चाहिए? मिलना चाहिए ना। तो वो मिलेगा कैसे? वो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट होगा, एक बिल पेश किया जाए राइट टू वर्क का, जिसमें कि ये प्रावधान हो जाएगा, उस बिल को जो है ये संसद पास करे और फिर देश में कोई भी नौजवान युवक हो या युवती हो, पढ़ लिख के वो आत्मनिर्भर और जो है देश को महान बनाने में अपना योगदान करेंगे। अभी क्या है ना, अभी ये है कि कमाने वाला एक है और खाने वाले कई हैं, तो लाइबिलिटी हो गए, तो एक के ऊपर प्रेशर है ना। हम ये कह रहे हैं कि अभी आप, हम भी चाहते हैं कि इस देश की अर्थव्यवस्था में क्या करें, कंट्रीब्यूट करें, काम करेंगे तभी तो योगदान करेंगे।
हाँ, योगदान।
अभी तो हम बेरोजगार हैं, कोई योगदान नहीं कर रहे। तो आप बार बार क्या कहते हो कि टैक्स पेयर के पैसे पे पलते हो, टैक्स पेयर जो है पाल रहा, तो हमें टैक्स पेयर बनना है। आप समझ गए, हम टैक्स पेयर बनना चाहते हैं और आप हमें क्या कर रहे हो, पाँच किलो अनाज पे रहो। तो काम का अधिकार देने के बाद हम सब लोग टैक्स पे करेंगे।
ठीक है ना?
हाँ।
तो इससे क्या होगा कि कोई भी आदमी भिखारी नहीं होगा।
हम्म।
जब आप कहते हैं टैक्स पेयर के पैसे पलते हैं तो हमें बहुत चोट पहुंचती है हमारी इज्जत को, हमारे मान सम्मान को। तो इसलिए ये ज़रूरी है रोजगार को मौलिक अधिकार बनाया जाए और ये इस देश की ज़रूरत है आज की।
ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया। तो बहुत ही अ, सही बात बोल रहे हैं कि जो रोज़गार है उसको मौलिक अधिकार बनाना चाहिए ताकि कोई लोग बेरोज़गार ना हो, सबको एक न्यूनतम वेतन मिल सके, जो एक पूरी अर्थव्यवस्था में वो भी अपना योगदान दे सकें। इनका ये भी कहना है कि अगर उसको रोज़गार को एक मौलिक अधिकार बना बना देना चाहिए, अगर बना दिया जाए तो कोई भी गरीब आदमी गरीब नहीं रहेगा, सबको रोज़गार मिलेगा और वो चैन से ज़िंदगी जी पाएगा। बाकी अपनी इस बातचीत में अपनी प्रतिक्रिया ज़रूर दीजिएगा। कैमरामैन आशीष के साथ NOORJHAN।